चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन भी दबा लीजिए, जिससे आपको समय पर अपडेट मिलते रहें। स्वागत है आपके अपने ही चैनल Massab ki Pathshala में। देखिए, शिक्षक प्रशिक्षण पॉकेट बुक दीक्षा TPD के अंतर्गत नौवां और दसवां मॉड्यूल आपको एक फरवरी से लेके सात फरवरी तक कर लेना है। अगर आपने इससे पहले के आठ मॉड्यूल नहीं किए हैं तो आप उन मॉड्यूल को भी कर लें, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा और उसकी प्रश्नोत्तरी कहाँ से देखें वो भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो आज हम देखेंगे नौवां मॉड्यूल, कक्षाओं में प्रिंट भरा वातावरण कैसे बनाएँ। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो Massab ki Pathshala सर्च करके उसको सब्सक्राइब कर सकते हैं और साथ में उसका बेल आइकन भी दबा लें। देखिए, Massab ki Pathshala जब आप किसी भी वीडियो पे क्लिक करेंगे तो वीडियोस खुलेंगे। वीडियोस के बगल में एक प्लेलिस्ट होता है। जब आप प्लेलिस्ट पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको शिक्षण योजना, कंप्यूटर प्रशिक्षण, बहुत सारी प्लेलिस्ट मिल जाएगी। दीक्षा TPD, मानव संपदा और आपके निष्ठा के प्रशिक्षण, आपसे रिलेटेड बहुत सारे प्रशिक्षण मिल जाएँगे। तो अगर आपने पहले वो कोर्स नहीं किए हैं तो दीक्षा TPD वाले फोल्डर में जाके आप प्लेलिस्ट में ये आप देख सकते हैं। इसमें पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, छः, सात, आठ, पांचवा नहीं मिलेगा आपको क्योंकि पांचवें का आपको लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, लेकिन पांचवें में कोई आकलन प्रश्नोत्तरी नहीं है, इसलिए इसमें आपको देखिए सिक्स, सेवन, एट मिल जाएँगे। अगर आपने पहले नहीं किए हैं तो उनको कर सकते हैं। अब देखिए नौवें मॉड्यूल का पहले क्वेश्चन को देख लेते हैं। आकलन वाक्य, भाषा की कक्षा में प्रिंट भरा माहौल बनाने के दो मुख्य उद्देश्य क्या हो सकते हैं? तो क्या मुख्य उद्देश्य हो सकते हैं? तो पहला और दूसरा ऑप्शन सही है। बच्चे लिखित शब्दों को अपने विचार साझा करने के लिए प्रयोग करें और बच्चे प्रिंट के साथ सहज और अर्थपूर्ण संबंध बनाएँ। अक्सर माना जाता है कि बच्चों को पाठ्यपुस्तक पढ़ने के मौके, अक्षर ज्ञान आदि स्कूल में ही मिलते हैं। तो क्या बच्चे पढ़ने लिखने के बारे में स्कूल आने से पहले कुछ नहीं जानते हैं? तो नहीं, ऐसा नहीं है। बच्चे अपने आसपास मौजूद जो भी चीज़ें होती हैं उनसे बहुत कुछ सीखते हैं। तो इसमें पहला और तीसरा ऑप्शन सही है।
बंटी पाँच साल का है, वो ट्रेन में जाते हुए स्टेशनों के नाम पढ़ने में बहुत दिलचस्पी लेता है। वह आसपास की दुकानों के नाम, उनके पास लगे विज्ञापनों को पढ़ने में भी अपने बड़ों की मदद लेता है। आपके अनुसार इसके क्या कारण हो सकते हैं? तो इसलिए क्या है कि बच्चे अपने परिवेश में मौजूद प्रिंट को पढ़ने में दिलचस्पी लेते हैं, क्योंकि उस प्रिंट का अर्थ बच्चों के लिए मायने रखता है और बच्चे इसे संदर्भ के साथ संबंधित करके पढ़ सकते हैं। तो पहला और तीसरा विकल्प सही है। परमीत जी की प्राथमिक कक्षा में पंजाबी पढ़ाई जाती है, जबकि बहुत से बच्चों के घरों में हिंदी बोली जाती है। कक्षा में प्रिंट कौन सी भाषा में लगाना सही रहेगा? तो दोनों, क्योंकि बच्चे जो भाषा जो उन्हें आती है और स्कूल की भाषा के बीच संबंध बनाकर लिखित भाषा को समझ पाएंगे। तो इसमें तीसरा विकल्प सही है। शुरुआती कक्षाओं में प्रिंट भरा वातावरण बनाने के लिए लेबलों का इस्तेमाल करने का सबसे मुख्य फ़ायदा क्या है? तो मुख्य फ़ायदा है कि बच्चे मौखिक भाषा, लिखित भाषा और वस्तु के बीच संबंध बना पाएंगे। इसमें दूसरा ऑप्शन सही है। शर्मा जी बच्चों की पाठ्य पुस्तक में आए महत्वपूर्ण शब्द कक्षा में बनी शब्द दीवार पर लगाती हैं। आपके अनुसार इससे क्या होगा? तो क्या होगा? बच्चे इन शब्दों को बार बार देखकर इनके हिज्जे पहचानने लगेंगे कि कैसे शब्द बने हुए हैं। बच्चे लिखते समय इन शब्दों की मदद ले सकते हैं। तो पहला और दूसरा ऑप्शन सही है। कक्षा के लिए प्रिंट सामग्री तैयार करते हुए निम्न में से किस बातों का ध्यान रखना सही रहेगा? आप एक ही विकल्प चुन सकते हैं। तो जो प्रिंट सामग्री स्पष्ट और साफ अक्षरों में लगाई जाए ताकि बच्चे उसे ध्यान से पढ़ सकें। इसमें दूसरा विकल्प सही है। आशा जी मानती हैं कि कविता के कोने में बच्चों की लिखी कविता नहीं लगानी चाहिए। क्या उनका कहना सही है? तो ये सही नहीं है, बच्चे एक दूसरे की कविताओं को पढ़ने में दिलचस्पी लेंगे। तो आठवें में तीसरा विकल्प सही है। निम्न में से कौन सी एक प्रिंट सामग्री शुरुआती कक्षाओं के लिए सबसे अधिक उपयोगी रहेगी? आप एक ही विकल्प चुन सकते हैं। तो बच्चों के नाम सबसे उपयुक्त रहेंगे। कक्षा में पढ़ने का कोना बनाने से क्या होगा? तो कक्षा में पढ़ने का कोना बनाने से बच्चे अपनी मर्जी से खाली समय में कहानी की किताबें पढ़ पाएंगे और अध्यापिका बच्चों को उनकी मनपसंद किताबें पढ़कर सुना पाएगी। तो इसमें दूसरा और तीसरा विकल्प सही है। तो ये आपका नौवां मॉड्यूल हो गया है कंप्लीट। आपको अगर पहले मॉड्यूल नहीं किए हैं तो उनके लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए जिससे आपको समय पर अपडेट मिलते रहे। और अगर आप, आप हमारे व्हाट्सअप या टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ना चाहते हैं तो उसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप वहां से ज्वाइन कर सकते हैं। Thanks for watching.